हेलो दोस्तों, quick IAS में आपका स्वागत है। 69 BPSC का जो पेपर होगा वो होगा आपका सितंबर में और कंबाइंड होगा। और इस बार जो है हमारे चैनल द्वारा बिहार स्पेशल के हर टॉपिक को, चाहे छोटा टॉपिक हो चाहे बड़ा हो, सारे टॉपिक को वीडियो बना करके बिल्कुल मैप के माध्यम से आप तक पहुंचाने का काम किया जा रहा है, जिससे इस बार BPSC का एक भी टॉपिक आपसे अछूता न रह जाए कि आपने उसको नहीं पढ़ा है। इसलिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे इस तरह क्लास आपको लगातार मिलती रहे। और तैयारी हमारे चैनल द्वारा छः महीना पहले से कराई जा रही है कि इस बार BPSC में एक भी क्वेश्चन अगर आप आए तो ऐसा न लगे कि वो हमें, हमने उसको देखा नहीं है या हमें उसको पता नहीं है। इसलिए बिहार स्पेशल के अंतर्गत हम लोग बिहार के हर टॉपिक पे हम लोग बात कर रहे हैं, हर टॉपिक को हम वीडियो बना के आप तक पहुंचाने का काम कर रहे हैं। और आप लोगों को टेलीग्राम पे टेस्ट देना हो तो हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ डेली आप टेस्ट भी दे सकते हैं। हम लोग बात करते हैं बिहार के प्रमुख जलप्रपात की। तो आज हम लोग बिहार के प्रमुख जलप्रपात चैप्टर को देखेंगे। वाटरफॉल कौन-कौन से हैं और किस नदी पर है और किस रा-, राज्य के किस जिले में है बिहार के, ये हमें अच्छे से देखना है। और जलप्रपात हमेशा पहाड़ों, जब पहाड़ से नदियां उतरती हैं तभी बनाया जाता है। और यहाँ पर अगर ये जैसे जलप्रपात ये गिर रहा है और यहीं पर टरबाइन लगा देते हैं तो टरबाइन चलने लगता है और यहीं से विद्युत का उत्पादन होता है, तो इसे जल विद्युत भी कहते हैं। तो जल विद्युत का जो उत्पादन होता है वो जलप्रपात से ही होता है। अगर ये प्राकृतिक है तो इसको प्राकृतिक जलप्रपात कहते हैं, और नहीं तो फिर डैम बना करके पानी गिराया जाता है और उससे भी विद्युत का उत्पादन होता है, जिसे हम लोग जल विद्युत उत्पादन कहते केंद्र कहा जाता है। तो बिहार के प्रमुख जलप्रपात कौन-कौन से हैं, बिल्कुल इसको हम लोग देखेंगे। और यहाँ से क्वेश्चन एक दो क्वेश्चन हमेशा रहते हैं, तो याद देखिएगा हर टॉपिक महत्वपूर्ण है और हर टॉपिक का वीडियो हम बिल्कुल मैप के माध्यम से आप तक पहुँचाने का काम करेंगे। बस आप लोगों को लगातार पढ़ते रहना है और अपनी तैयारी अभी से करिए, जो कि BPSC में ऐसा लग रहा है कि BPSC में 2000 के करीब वैकेंसी इस बार आ रही है। तो 2000 वैकेंसी आ रही है, तो इस बार आपके हाथ से एग्जाम का कोई भी मतलब इस बार, इस बार एग्जाम आपके हाथ से जाना नहीं चाहिए। मेरे कहने का मतलब ये है, इसलिए हमें तैयारी अभी से ही करने की ज़रूरत है। शुरू करते हैं। पहला जलप्रपात है काकोलत जलप्रपात। ये बिहार का बहुत फेमस है और ये कई बार क्वेश्चन आ चुका है। और ये उसी का ये मैप, ये मैंने फ़ोटो लाया है। ये लोग यहाँ पे लोग जाते हैं नहाने वहाने के लिए। तो याद रखिएगा जो काकोलत जलप्रपात है इसके बारे में अगर हम लोग जानें तो यह लिखा है बिहार का यह सबसे प्रमुख जलप्रपात है जो नवादा से 22 किलोमीटर दक्षिण पूर्व में काकोलत नामक पहाड़ी पर स्थित है। इसकी ऊंचाई जो है कितनी है, 160 फीट है या 47 मीटर है। अगर मुख्य जलप्रपात की बात करें तो 24 मीटर और 80 फीट है। और कोडरमा, कोडरमा पठार से आने वाली सात धाराओं के मिलने से इसका निर्माण हुआ है। तो कोडरमा पठार कहाँ पर है, ये झारखंड में है और यहीं से सात धाराओं में पानी आता है, उसी से इस जलप्रपात का निर्माण हुआ है, काकोलत जलप्रपात का। तो काफ़ी महत्वपूर्ण है, आपको याद रखना। किस जिले में है, नवादा जिले में है, याद रखना। और किस पहाड़ी पर है ये भी आपको याद रखना है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण ये जो है, ये क्वेश्चन आया हुआ है बिहार में कई बार, तो इसलिए ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। दूसरा जो जलप्रपात है वो है आपका सुख लदरी जलप्रपात, ये उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और बिहार की सीमा पर स्थित है और यहाँ जो है कन्हर नदी पर यह जलप्रपात बनाया गया। तो कन्हर नदी पर कौन सा जलप्रपात है ये आपको याद रखना है, सुख लदरी जलप्रपात है। ये काफ़ी महत्वपूर्ण जलप्रपात है। आजकल ऐसे जलप्रपात पूछ देते हैं, ऐसे नाम पूछ देते हैं जो कभी सुना नहीं हो, ठीक है। तो हमें हर तरह के क्वेश्चन को ध्यान में रख के काम करना है। नेक्स्ट है धुआं कुंड जलप्रपात। धुआं कुंड जलप्रपात जो है ये, ये ताराचंडी पहाड़ी सासाराम रोहतास जिले में काव नदी पर स्थित है। याद देखिए काव नदी पर है ये, सासाराम रोहतास जिले में है और ताराचंडी पहाड़ी पर स्थित है। ये तीन फैक्ट आपको याद रखना है, ये तीन तरह से एक तरह से क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ जलप्रपात कैमूर पहाड़ी पर स्थित माझर कुंड नामक जलप्रपात का ही एक विस्तारित रूप है। तो कैमूर पहाड़ी पर याद रखिएगा एक जलप्रपात है माझर कुंड जलप्रपात, ये उसी का एक भाग है। कौन सा? धुआं कुंड जलप्रपात। याद रखना किस पहाड़ी पर है, किस जिले में है और किस नदी पर है। इसी तरह से क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, इसलिए सारे फैक्ट को एक साथ दे दिया गया जिससे आपको याद करने में बिल्कुल आसानी हो जाए। इसके बाद आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो अगला है दुर्गावती जलप्रपात। ये भी उसी का ये इमेज दिखाया गया है, दुर्गावती जलप्रपात, ये भी बिहार में है और यह कैमूर जिले में स्थित है। यह कैमूर जिले में स्थित है और यहाँ दुर्गावती नदी पर, ये याद रखना दुर्गावती नदी पर यह जलप्रपात है और यह 90 मीटर लगभग 300 फीट ऊंचाई पर स्थित है। यह इसे जो है खादर को जलप्रपात भी कहते हैं। ये बहुत ही महत्वपूर्ण याद रखिएगा कि जो दुर्गावती जो जलप्रपात है इसी को जो है खादर कोह जलप्रपात भी कहते हैं और यह कैमूर जिले में स्थित है। ये भी क्वेश्चन आया हुआ है और दुर्गावती नदी पर ये जलप्रपात है। तो नदी पर, पहाड़ी और जिला, ये सब याद रखना है हमें, जिससे कहीं से क्वेश्चन आए तो गलत ना होने पाए। नेक्स्ट है करकट जलप्रपात। करकट जलप्रपात ये भी जो है कैमूर जिले में स्थित है, कैमूर पहाड़ी पर है और यह बिहार का एक प्रमुख पर्यटन के स्थल के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट है आपका जियार कुंड जलप्रपात। जियार कुंड जलप्रपात जो है यह जलप्रपात भोजपुर जिले में फुलवरिया जो है नदी पर स्थित है, ठीक है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, यह भी याद रखिएगा, ये भोजपुर जिले में है और यह भी क्वेश्चन आया हुआ है बिहार पीसीएस में। नेक्स्ट है आपका तेलहर कुंड। तेलहर कुंड जलप्रपात जो है ये कहाँ पर है? तो ये भी दुर्गावती नदी पर भभुआ और बरौधा मार्ग पर कैमूर जिले में स्थित है। याद रखिएगा दुर्गावती नदी पर है कौन सा? तेलहर कुंड जलप्रपात। और ये भी याद रखिएगा ये काफ़ी महत्वपूर्ण जलप्रपात है और ये किस जिले में है? कैमूर जिले में है। याद रखिएगा जिला करके आपसे ज़्यादा पूछा जा सकता है, तो नदी और जिला ऐसे चीज़ों को बिल्कुल याद, याद रखना है। और ये वही तेलहर कुंड है जो आपको इस इमेज में दिखाया गया है। तो इमेज दिखाने का मतलब यही है कि जिससे आपको ये बिल्कुल याद हो जाए कि वो कैसे दिखता है। नेक्स्ट है ओखा रीन कुंड यह बिहार के रोहतास जिले में स्थित है, जिसकी ऊंचाई लगभग 90 मीटर है और यह गोपथ नदी पर स्थित है। तो बिहार में रोहतास जिले में एक गोपथ नदी बहती है और वहीं पर ओखा रीन कुंड जलप्रपात स्थित है, याद रखिएगा। इसके बाद हम कुछ मेजर जलप्रपात को एक एक लिस्ट के माध्यम से देखें तो याद रखिएगा जलप्रपात है, नदी है और स्थान, तीन चीज़ों को हमें ध्यान देना है। काकोलत जलप्रपात कहाँ है? कोडरमा पठार से आने वाली धाराओं से, और ये नवादा जिले में है। दूसरा है सुख लदरी जलप्रपात, यह कन्हान नदी पर है और रोहतास में है, ठीक है। तो रोहतास और कैमूर जिले में ज़्यादा जल कुंड याद रखना जलप्रपात स्थित है। नेक्स्ट है धुआं कुंड जलप्रपात, ये काव नदी और धोआ नदी पर है और ये रोहतास में है। दुर्गावत दुर्गावती को याद रखिएगा खादर कोह जलप्रपात कहते हैं, ये नब्बे मीटर ऊंचा है और दुर्गावती नदी पर है और ये रोहतास जिले में है। जीआर कुंड जलप्रपात ये फ्लोरिया नदी पर है और ये भी ये भोजपुर में है। करकट जलप्रपात ये जो है आपका कैमूर जिले में है और तेलहर कुंड जलप्रपात ये आपका दुर्गावती नदी पर है और ये कैमूर जिले में है। तो कैमूर और रोहतास जिले में ही सारे लगभग जलप्रपात स्थित है। नेक्स्ट है तेलहर कुंड जलप्रपात, ये दुर्गावती पे आज मैंने बता दिया इसको। नेक्स्ट है राकिम कुंड, ये याद रखना ये गाय घाट नदी है छोटी सी, वहाँ पर है, रोहतास जिले में है। ओखा रीन कुंड ये कहाँ पे है? ये गोपथ नदी पर है और ये भी रोहतास में है। और मझर कुंड 110 मीटर ऊंचा है, ये सासाराम रोहतास में है। और देव देवदारी देवदारी जो ये आपका जल जलप्रपात है, ये कर्मनासा नदी पर है और ये रोहतास पठार पर स्थित है, अर्थात रोहतास जिले में स्थित है। तो कर्मनासा नदी पर एकमात्र है, वही आपको याद रखना है। बाकी कौन कौन जिले में कहाँ पर ये मैंने बता दिया, नदी बता दिया और जलप्रपात बता दिया, तो एक साथ में बता दिया मैंने, अलग अलग बता दिया। अब हम लोग कुछ क्वेश्चन भी देख लेते हैं। तो काकोलत जलप्रपात बिहार के राज्य के किस जिले में है? तो यह नवादा जिले में, ये आपको याद रखना है। दूसरा है तेलहर जलप्रपात बिहार के किस जिले में है? तो यह कैमूर जिले में है, ये याद रखना है। इसी तरह से क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। और नेक्स्ट है देवदारी जलप्रपात किस नदी पर है? तो यह कर्मनासा नदी पर है। तो ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। इस तरह के क्वेश्चन देने का मतलब यह है कि हमें ये पता चले कि क्वेश्चन किस तरह से आते हैं। तो एक लिस्ट दे दी गई है, आप एक लिस्ट बिल्कुल नोट कर लीजिएगा। और हमारे टेलीग्राम चैनल को अगर ज्वाइन करना चाहे तो ज्वाइन कर लीजिए, उस पर डेली टेस्ट होता है तो आप डेली टेस्ट दे सकते हैं। और टेलीग्राम का लिंक वीडियो के मैं कमेंट में शेयर कर दूंगा, आप वहां से लेकर के दे सकते हैं। और अभी से तैयारी शुरू करेंगे करेंगे तभी आपका जो है तैयारी अच्छे से हो पाएगी, नहीं तो क्वेश्चन आपके गलत हो जाएंगे, क्योंकि BPSC का प्री बहुत कठिन होता जा रहा है, लेकिन मेंस बहुत आसान है। और जिनका प्री हो जाएगा उनका लगभग 80% चांस बन जाता है कि मेंस क्लियर उनका हो जाएगा। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और हम लोग लगातार BPSC की तैयारी करा रहे हैं। पिछली बार भी मैंने कराया था 68 की, और 69 BPSC की तैयारी भी मैं लगातार करा रहा हूँ। इसलिए आप लोग लगातार हमारे साथ जुड़िए और अपनी तैयारी को अच्छे से कीजिए। चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और जो है जिससे आपको नोटिफिकेशन लगातार मिलता रहे और आपकी क्लास लगातार चलती रहे। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। Okay, thank you.